नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट डॉक्टर क्यों करते हैं और इससे Delivery का क्या कनेक्शन है। जब डॉक्टर फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट करेंगे तो आपको कैसा अनुभव होने वाला है, क्या इसमें दर्द ज़्यादा होता है, ये करना सही है या नहीं है, या फिर डॉक्टर इसे क्यों करते हैं, क्या सभी महिलाओं के साथ ऐसा होता है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके सभी सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है, पूरा ज़रूर देखिए। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें, क्योंकि ऐसे वीडियो रोचक आपको डेली मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे और इसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होंगे। फ्रेंड्स देखिए, जब आपकी नॉर्मल Delivery का समय आता है, यूं तो चौंतीस हफ्तों से लेकर चालीस हफ्तों के बीच में कभी भी आपकी नॉर्मल Delivery हो सकती है, क्योंकि बच्चा हेड डाउन पोजीशन चौंतीस हफ्तों तक ही कर लेता है। लेकिन फिर भी इसके अलावा जब आप लास्ट सोनोग्राफी कराती हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि आपकी नॉर्मल Delivery होगी या नहीं होगी। अगर मान लीजिए कि सोनोग्राफी में बताया गया कि बच्चा सही पोजीशन में नहीं है, हेड डाउन पोजीशन में नहीं है, ब्रिज पोजीशन में है, या फिर कोई भी दिक्कत है बच्चे के साथ, तो आपका नॉर्मल Delivery नहीं होगा, सिजेरियन सेक्शन होगा। तो सिजेरियन Delivery जब आपकी होती है तो फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट की कोई भी प्रक्रिया नहीं होती है। कभी भी आपके साथ फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट नहीं लिया जाएगा, नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर आपको नॉर्मल Delivery होने वाली है और इसके चांसेस है जो कि लास्ट सोनोग्राफी में पता लग जाता है, तो आपकी जो ड्यू डेट दी गई है उस दौरान अगर आपको सिम्टम्स स्टार्ट हो गए, जैसे कि बहुत सारी महिलाओं को क्रैम्प्स आने शुरू हो जाते हैं, इसके अलावा फ्रेंड्स बहुत सारी महिलाओं को पानी की थैली फट जाती है, कॉन्ट्रैक्शन पेन्स आने स्टार्ट हो जाते हैं, तो इस तरीके का कोई भी सिम्टम्स चालू हो गया है जो कि नॉर्मल Delivery के समय होता है, तो जब आप हॉस्पिटल जाएंगी तो आप हमेशा अपने मन में ये बातें सोचना बंद कर दीजिए कि फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट आपके साथ होने वाला है। देखिए, फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट करना बेहद ज़रूरी होता है डॉक्टर्स के लिए, क्योंकि वो फिंगर्स इंसर्ट करके ही देखते हैं कि आपके सर्विक्स का मुंह ओपन हुआ है नहीं। हमेशा नॉर्मल Delivery के लिए दस सेंटीमीटर तक आपका डायलेशन होना चाहिए, आपका सर्विक्स का मुंह खुला होना चाहिए, तभी बच्चे का सर बाहर आएगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा। और ये केवल देखने मात्र से पता नहीं चलता है, इसके लिए फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट करना भी ज़रूरी होता है। तो जब आपकी नॉर्मल Delivery का टाइम आता है उस दौरान फिंगर इंसर्ट करके देखा जाता है। डॉक्टर पूरा ख्याल रखते हैं कि आपको कोई असहजता महसूस ना हो, ग्लव्स का भी उपयोग करते हैं, सारे हाइजीन को मेंटेन करके ही ये प्रोसीजर की जाती है। अब फ्रेंड्स सवाल ये भी आता है कि फिंगर टेस्ट कैसे किया जाता है। सो फ्रेंड्स, आपको लिटा दिया जाता है किसी नॉर्मल बेड पे जो कि हॉस्पिटल्स में होते हैं। उसके बाद आपके नीचे के जो कपड़े होते हैं वो हटा दिए जाते हैं और हमेशा फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट हो सकता है कि महिलाएं ही करती हैं।
तो इसमें जो है टू फिंगर्स को इंसर्ट किया जाता है आपके निचले अंगों में और इंसर्ट पहले यूं किया जाता है क्योंकि देखा जाता है कि टू सेंटीमीटर्स है, कितना ओपन हुआ है। उसके बाद अगर दो सेंटीमीटर ओपन हो गया तो उनका पोजीशन इस प्रकार से होता है, फिर इस प्रकार से भी हो जाता है। तो धीरे धीरे पोजीशंस को चेक करने के लिए फिंगर इंसर्ट करने का तरीका अलग अलग हो सकता है डॉक्टर का, लेकिन आपको मन में कोई भी परेशान होने वाली बातों को नहीं सोचना है, आपको पूरा कॉपरेट करना चाहिए डॉक्टर के साथ, क्योंकि ये आपके लिए ही किया जा रहा है। दूसरी बात ध्यान में ये रखना है फ्रेंड्स कि जब आपका फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट किया जाता है तो बहुत सारी महिलाएं बहुत घबरा जाती हैं, बहुत हार्ड कर लेती हैं अपनी बॉडी को, तो उसमें जब फिंगर इंसर्ट किया जाता है तो पेन भी हो सकता है, इसलिए अपनी बॉडी को लूज रखिए। वहाँ पे सारी महिलाएं ही होती हैं तो आपको शर्माने की भी ज़रूरत नहीं है। आपके जो गायनोकोलॉजिस्ट हैं उनसे आपको खुल करके इस विषय में बात भी करना चाहिए, तो आपको और भी ज़्यादा चिंता या असहजता महसूस नहीं होगी। अब बात करते हैं कि अगर फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट आपके साथ किया जाता है तो उसके बाद Delivery कितने घंटों के बाद या मिनटों के बाद होती है। तो इसमें जब आपकी नॉर्मल Delivery के लिए आप हॉस्पिटल जाते हैं तो टाइम लग सकता है, हो सकता है बहुत जल्दी Delivery हो जाए, बहुत टाइम भी लगे। बहुत सारे ऐसे भी पेशेंट होते हैं जिनको पूरा नाइट जो है वेट करना पड़ता है। इसमें हो सकता है चार से पाँच बार फिंगर इंसर्ट करके चेक करना पड़ सकता है। वो डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे कि वो उनको कैसा लग रहा है, देखने से एग्जामिनेशन करने की ज़रूरत है या नहीं है, वो डॉक्टर डिसाइड करते हैं और आपकी सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए सारी चीज़ें की जाती है। इसलिए फिंगर एग्जामिनेशन को लेकर के आप जो बहुत ज़्यादा चिंतित और परेशान होती हैं, ये सारी चीज़ें सोचने की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात, जब भी आपकी नॉर्मल Delivery की प्रक्रिया स्टार्ट होती है, आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि अब आपके बेबी को किस तरीके से हेल्दी और किस तरीके से सेफ्टी से बाहर लाना है। दूसरी बात, कभी भी नेगेटिव बातों को अपने माइंड में ना सोचें। और बहुत सारी महिलाओं को सिम्टम्स जो है चालीस हफ्तों के पहले महसूस होते हैं, बहुत सारी महिलाओं को 40 हफ्तों तक महसूस होते हैं। तो बहुत सारी महिलाओं की यह भी क्वेरी आती है कि हमें कुछ लक्षण महसूस नहीं हो रहा है, हमारा ड्यू डेट आता जा रहा है। तो जब तक ड्यू डेट है तब तक आपको वेट ज़रूर करना चाहिए। जब ड्यू डेट आपकी ओवर हो गई है तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। हो सकता है कि आपका सिजेरियन सेक्शन भी करना पड़ जाए। तो बहुत सारे रीज़न होते हैं कि आपको अगर सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं तो क्यों नहीं आ रहे हैं, वो भी डॉक्टर चेक करेंगे, बताएंगे, अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, बच्चे का भी पूरा जांच होता है कि वो नॉर्मल कंडीशन में है या नहीं। दोस्तों, जब नॉर्मल Delivery के सिम्टम्स स्टार्ट होते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा यूरिन आने की परेशानी भी कुछ दिन पहले से स्टार्ट हो जाती है, म्यूकस प्लग की प्रॉब्लम भी होने लगती है बहुत ज़्यादा, कभी कभार आपको ब्लड के स्पॉट्स भी आ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके साथ होती है, आपको इमीडिएट अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करना चाहिए। I really hope कि फिंगर एग्जामिनेशन टेस्ट से जुड़ी हुई सभी बातें अब आप समझ गई होंगी, आपके मन में कोई शंका नहीं होगी। अगर फिर भी कोई सवाल है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकती हैं पूजा घर संसार Instagram की आईडी पे, या फ्रिक्वेंटली यहाँ पे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकती हैं। I hope कि ये वीडियो आपके लिए बेहद इंफॉर्मेशन से भरी थी, तो शेयर भी करें, लाइक करने में कोई कंजूसी ना करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। आप तब तक यूं ही हमारे साथ चैनल पे साथ बरकरार रखिए और फ्रेंड्स अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.